आज इस lecture में हम बात करेंगे react.js में memo के बारे में और यकीन मानिए कि काफी important topic होने वाला है क्योंकि यह मैं अपने experience से उड़ा हूँ मेरे को एक time पर memo का use हुआ था तो मैं अपने experience से एक एक point जो है बढ़िया तरीके से बारीकी से experience के जाथ समझाने वाला हूँ तो सबसे पहले मैं बात करूंगा what is memo and then why we used memo in react.js and then हम एक छोटी सी example देखेंगे जो की to do's के उपर होगी using memo मतलब हम पहले एक problem देखेंगे फिर हम उस problem को phase करेंगे और फिर problem को solution भी हम यहाँ पर memo के द्वारा करने वाले उसे example के द्वारा ठीक है तो सबसे पहले तो मैं बात करूंगा memo है क्या ठीक है जब भी आप किसी current file में बर्क कर रही होते हो जो भी आप index.js या index.js या आपकी कोई file बनाओगे तो उसमें क्या होता है आप import कर सकते हो react के द्वारा memo को ठीक है अभी memo एक method होता है जिसके अंदर आप क्या करते हो एक component पास कर रहे हो ठीक है अब आप बोलोगे कि इसके अंदर आप component क्यों पास कर रहे हो इसके अंदर आप component इसलिए पास करते हो कि वो component बारवार re-rendering ना हो ठीक है तो memo होता क्या है basically memo का वस इतना ही यूज होता है कि आपके component को re-rendering करवाना ना हो ठीक है मतलब अब जब तक component आपका update नहीं हो रहा तो उसे re-render नहीं करवाएगा memo ठीक है तो देखिए अभी आपके थोड़ा point से निकल रहा होगा तो अभी मैं जो second point बताऊंगा उसमें थोड़ा आपको पल्ले पढ़ने वाला ठीक है तो द्यान से समझेगा second point वाई वी यूज़्ड memo in react.js ठीक है तो द्यान से समझेगा पहले मैं theoretical career कराऊंगा फिर मैं अपने example पर चलूओंगा ठीक है मान के चलिए जब कोई component है जब मान के चलिए आपके पास दो component लोग है parent नच जानिया पर क्या करता हूं एक parent मेरा component हुआ ठीक है फिर आपका है एक चायल्ड तो यह आपके पास दो वात है चाइल्ड को यूज्य कर देंगा तो आपने रोख जो मेरा रेंडर होगा आप जानती है कि जब मेरा parent की जो html है जब मेरी render होगी तो उसी में मेरा child का भी component जो है as a html use हो रहा होगा तो वो भी render होगा ठीक है तो हर बार वो render होगा ठीक है पर बाइद अबे मान के चलिए इस जो मैं question अभी आपके साथ solution देने वाला हूँ वो आप एक definition के अंदर सम मान के चलिए parent के अंदर child वाला जो component है render हो रहा है वार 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 हाला कि मैं parent के अंदर change कर रहा हूँ पर child वाला अपने आप re-rendered हो ठीक है तो इसी की definition समझे जब कोई component वार वार रेंडर हो रहा है जिसे हम क्या बोलते है re-rendering ठीक है मतलब कोई भी component वार वार रेंडर हो तो उसे हम बोलते है री-rendering ठीक है और वो भी उसके बिना प्रॉप्स चेंज हुए लाइक मान के चलिए आप पैरेंट यूज कर रहे हो ठीक है पैरेंट तो आपका रेंडर हो नहीं है क्योंकि आप पैरेंट को यूज कर रहे हो पर उसके अंदर जब आप चाइल्ड को यू तो इस चीज को रोकने के लिए आप मैमो को यूज करते हो ठीक है तो मैमो करता क्या है कि कोई भी कंपोरेंट बार बार रेंडर ना हो जब तक कि उसमें कुछ चेंजमेंट नहीं हुआ हो ठीक है अब मान के चलिए पैरेंट के अंदर जब चाइल्ड यूज हो रहा था ठीक है कोई बात नहीं है रेंडर हो रहा था पर मेरे दिमाग में एक कोश्चन आया कि भाई मैं इसे रेंडर क्यों कर रहा हूं जब तक इसमें कोई चेंजमेंट नहीं हो रहा जब तक यह रेंड़ नहीं होना थानला कि मैं पैरेंट के अंदर चेंज कर रहा हूं ठीक है तो接 me चाइल्ड के इंदर चेंज Mm करूंगा तब मेरा रहा उना चीए ठीक है तो आहां आपको समझ में आया होगा कि memo का हमीं यूज क्यों कर रहा है theoretically कि जब कोई render हो रहा है रे-rendering हो रहा है कोई component और आगर आप चाहते हो कि जब तक उसमें कोई update नहीं हो रहा है उस component में जब तक वह rerender ना हो ठीक है तो उसके इसको follow करने के लिए उससे problem का solution जो है memo के द्वारा ही किया जाता है ठीक है तो चलिए मैं start कर लिता हूं अपना project ठीक है तो यहां पर देख पार हो src के अंदर मैं यहां पर index.js के अंदर बात करूं तो मेरे पास अभी simple इतना code है जैसा कि आप जानते हैं मैं इतना ही simple code के अंदर हम क्या गराते हैं component को load करा देते हैं ठीक है तो अभी देखिए मैं क्या करता हूं एक file वना लेता हूं ठीक है अब इसमें क्या हो रहा है यहां पर अब इन दोनों फाइल्स की बात करूंगा अभी यहां पर क्या होता यह component है और यह आपका parent component है ठीक है जोगी अभी हम यहां पर parent component बनाएंगे और यह हमारा child है ठीक है तो हम चाहेंगे कि यह component इस parent के अंदर use हो और हरवार मतलब call हो ठ ठीक है तो यहां पर क्या हो रहा होगा यह वैसलिए फैटरू मैथाड बना रहा हूं मैं ठीक है फोई टैंसन वाली बात नहीं है अब जब यह component जब भी कुई call करेगा तो यहां पर प्रॉप्स आ रहे होंगे ठीक है प्रॉप्स मतलब प्रॉपर्टी जैसा कि आप जानते हैं हम टूडूज की Application बाल रहे हैं तो तूडूज ही आपके पास आ रहे होंगे ठीक है अब यहां से यह क्या करेंगा component रेटन कर रहा है रिटन क्या कर रहा है यहां से हमने html tag होना यहां पर हमने close किया और यहां पर क्या कर रहा है हम two-dos को सो करा रहा है तो like man के चली मैंने एक h2 heading होना ली जिसमें मैंने लिख दिया my two-dos ठीक है तो कोई tension वाली बात नहीं है यह क्या कर रहा है विसकली यह component अपने two-dos को सो करा रहा है ठीक है यह बिसकली जब component कहीं से call होगा तो वहां से क्या हो रहा होगा to-dos पास हो रहे होंगा और वह यहां पर मतलब simple print कराएगा ठीक है यह component तो यहां पर हमने क्या किया कि to-dos To-dos.map ठीक है map का हम कभी use करते हैं जैसा कि आप जानते हैं हम तब यूज करते हैं जब हमें किसी area के values को सो कराना होता है ठीक है तो यहां पर मैंने लिख दिया to-do ठीक है और यहां पर मैं उसकी index ले लेता हूं ठीक है तो वाई हूप आप जानते हैं कि हम इस तरही से निकाल सकते हैं उसके इंडेक्स ठीक है और यहां पर हम क्या करते हैं इनको रखते हैं एक ब्रैकेट में ठीक है तो टूडू के अंदर हमने यहां पर डॉट मैप के अंदर एक क्या किया ब्रैकेट बनाया जो कि हम यहां पर क्या है एक पैराग्राप के लिया यहां कुल नाम कर से रिटरन कराएंगे और हम यहांपर कराएंगे ठीक है यह भी कर criter लिख दिया index ठीक है यह आपकी की हो गई and फिर आपने यहां पर क्या किया आपने इस paragraph को यहां पर इसने close कर दिया ठीक है तो तो हुए रहा है विसकली ठीक है कोई टैंस वाली बात नहीं है और मैंने यहाँ आपने टूदू को शोकरा HEY घो तो यहां पर वेसकली की को हम यहाँ पर शोकर आ रहे हैं ठीक है तो यहां पर इसको है paragraph को यहां पर लूइए तो की मैंने यहां पर तो कराई हुग है जैसे कि आप जानते हैं हमें इस तरीके से एक्सपोर्ट करते हैं तो हमने यहां से क्या किया चाइल्ड कंपोनेंट का था जो काम वो हमने यहां से complete कर दिया है अब हमें से एक parent component मतलब एक component के अंदर component हम लोड कराने वाले ठीक है तो सबसे पहले तो गाइस हमें यहाँ पर इस component को टूडूज को जो है हमें यहाँ पर import करना होगा तो मैंने यहाँ लिखा import और मैंने यहां पर to dos और from कहांसे आ रहा होगा सबसे पहले तो हमें यहां से बार जाना होगा current वाले मॉडूल से ठीक है है तो हम बार गई फिरम गई to dos नाम के folder के अंधर फिरम गई अपने toodos नाम के component के पास ठीक है कोई दिक्कतवाली वात नहीं है अब यहां पर हमें क्या करना होगा लेक्रेंदें एक एक यहांपर कॉंट्स एयब करके एक component create कर रहा हूं चो Why surgit यह मेरा क्रेट हो चुका है अब इसके अंदर क्या है लाइक मान के चलिए आप रिटन करा होगे सिंपल जैसा कि आप जानते हो रिटन कराना होता है जब भी आप किसी कंपोनेंट के अंदर वर्क करोगे तो आपने यह एस्टीमल टैस्ट लगाए यहां पर आप क्या कर रहे ह आक्वाशी आपने यहां पर यूस कर लिया ठीक है तो इस तरीके से भी कर सकते हो या आप अप्ट दरीके से भी इस है क्लोच कर सकते हो सौड तरीके के ठीक है अभ जैससरJacky में आपको बताया था यह नाम का जो टूडूज ठीक है टूडूज इसकोल टू और यहां पर मैं कुछ वैरिवल्स कर लेता हूं मतलब स्टेट का हम यूज करने वाले हैं तो मैंने यहां पर क्या किया यूज इस्टेट करूंगा यूज इस्टेट पहले मैं जैसे कि आप जानते हैं कुछ हम नम्मर्स ही रख ल इस्टेट करूंगा ठीक है तो टूडूज कॉमा एंड रन सैट टूडूज ठीक है तो मैंने इस तरीके से यूज गया हुआ है फिर मैं यहां पर यूज इस्टेट कर रहा हूं अगिन मैंने यहां पर यूज इस्टेट किया अब यहां पर क्या हो रहागा बसली एक और य यहां पर प्रिंट होगा एक टूडू नाम का जो एरे ले रहा होगा विसके लिए एज पेरामेटर ठीक है फिर यहां से हमने मैप किया तो एक के कार्यों को यहां पर प्रिंट डिगड़ा देगा उसकी की इसके पास कर दियें कंपोनेंट के ठीक है एक मैं थोड़ा और यह अच्छा लगे या प्रोवाइड कर सकते हो ठीक है तो हम यहां से तरीकिसे क्लोज कर देते हैं तो अब मैं यहां पर क्या करने वाला हूं सिंपल एक बटन बनाऊंगा जो की इंक्रीमेंट कर रहा होगा दे याप देख पाल रहना जीरो ओगा थीक है तो अभी मैं इससे इंक्रीमेंट करूंगा बटन के क्लिक पर तो मैं यहां पर लगाता हूं बटन सुरी जा शरी इसके धोड़ा नीचे हम कर दितें वार्ट तो बटन और यहां पर मैंने लिखा प्लस ठीक है तो मैंने мои करेगा तो यह increment होता है इसका count ठीक है तो on click on click पर हम यह काम कराने वाले हैं on click and then मैं यहाँ पर क्या करूँगा method create करूँगा सबसे पहले तो तब हम यहाँ पर working करेंगे ठीक है तो const increment increment नाम का मैंने यहाँ पर क्या क्या method जो है create कर लिया ठीक है कोई extension वाली बात नहीं है और यहाँ पर यह क्या करेगा set count करेगा set count ठीक है set count में हम यहाँ पर क्या करा रहे हैं basically यहाँ पर हम करा देंगे इसके अंदर भी एक method बना ले तो like मैंने वान के चलिए c बना लिए c and then factor method बना रहे हैं मतलब मैंने कोई भी name रख ले तो चाहे आप x रख लो चाहें कुछ भी रख सकते हो c की जगा फिर मैंने लिखा c plus one ठीक है मैं हर बार क्या कर रहा हूं plus one कर ठीक है अब मैं क्या करूंगा इस increment को यहां पर यूज कर लूँगा ठीक है on click पर तो increment को मैंने यहां पर यूज कर लिया अभी मैं यहां पर देखूं तो मेरी कुछ इस तरीके की application वनेगी तो application तो अभी रन नहीं होगी क्योंकि मैंने यहां से रेंडर कराया मैंने तो यहां पर देख पा रहे हूं आप अभी आपको कुछ इस तरीके की screen दिखाई दे रहे थीक है तो यहां पर यहां बना है ठीक है अब देखे जैसी मैं यहां-पर प्लस-प्लस-कलिक करता हूं तो यहां पर यह. अब मतलब इस एक्जाम्पल के अंदर प्रॉलम क्या है यहां पर इंस्पेक्ट करता हूं ठीक है तो द्यान से समझिए का जैसा कि मैंने आपको बता है कम्पोनेंट्स रेंडरिंग नहीं होना चाहिए ठीक है तो रेंडरिंग की प्रॉलम को solve करता है हमारा मैमो ठीक है determines कि हमें राहनी की पता कैसे लिए कि वो जिससे आपको पता चल जाएगा कि हाँ जी मतलब component जो हर बाद लोड हो रहा ठीक है तो मने यहां पर लिख दिया चायल्ट क्या कोहलते हैं यह आपका एक रोड बार ठीक है कोई टेंशन वास निया है मतलफ प्लस पर क्लिक करamen देखिए प्लस पर लच्ते में से आपका यह vormula से होता है कि मतलब आपका component वार-वार्री रेंडर ہو रहा है जैसे कि मैं हरब बार प्लस पर क्लिक कर रहा हूं तो देख पार हूं यहां पर उसकी जो गिंती है वो बढ़ती जा दिए 7 8 9 10 ठीक है मतलब यह क्या हो रहा है आप component जो है बारवार रेंडरिंग हो रहा है ठीक है तो इस problem को solve करने के लिए हम यहां पर memo का use करते हैं ठीक है तो आई हूप आप understanding हो पा रहा है कि यहां पर यहां पर यहां पर डू-डूज नाम का जो यहां था आपके component वार-बार रेंडर हो रहा है अलांकि हम चेंज जो कर रहे ह twist के लिए मतलब एप वाली के अंदर फिए पर यह क्या कर रहा है यह हरवार क्या कर रहा है कंपोनेंट को भी रेंडरिंग करा रहा थी कहा है तो इस चीज को कैसे रहो सत्हें using memo ठीक है तो आपको करना का है चाइल्ड वाली कंपोनेंट में चला जाना है और सबसे पहले आप क्या करोगे यहां पर आजाओ और यहां पर आपको बताना होगा कि यह ड्यक्त से ढा aur ठीक है तो यहां से आपने किया और यहां पर आपको सिंपल क्या कर देना है मैं मुप का पास कर देना है और यहां पर आप क्या तो हगो ठीक है मैं यह क्या बात आपको बताना बोलिए कि अधी मैंने भी सेव नहीं किया फाइल ठीक है अब इहां पर क्या होता जैसे मैं यहां पर प्लस पर क्लिक कर रहे हूं यह तो हां भी perfect चल रहा है पर मैं जैसा पर更 पर क्लिक कर रहा हूं यह हर भार रेंडरिंंग होँ रहा है पर मेरे child component में कोछ चेंजमेंट नहीं हो रहा यासा कि आप देख पारे हो यहां पर टूडू बन है यहां पर भी टूडू टू है पर यहां पर कोई चेंजमेंट नहीं हो रहा है मैं चाहता हूं कि जब मेरा कोई चेंजमेंट हो तब मेरा यहां पर क्या हो तो चाल्ड कमपोनेंट रेंडर होड ठीक है पर यह तो बे फालतू के रेंडर हूए जा रहा है इसका कोई काम ही नहीं है ठीक है तो इसलिए हम यहाँ पर मैमू का यूज कर रहे है तो यहाँ पर हमने इंपोर्ट किया हुआ है फिर आपको करना है के एक्सपोर्ट डिफॉल अभी जो फर्स्ट टाइम पर लोड होगा, जैसा कि आप जानते हैं, फर्स्ट टाइम पर हर एक एप्लिकेशन में सारे components लोड होते हैं, तो आपका यहाँ पर एक component मतलब पहली बार लोड हो चुका है, चायल्ड component थीक है, पर जैसे ही मैं प्लस पर क्लिक करूंगा, क्या ये change क्या होता है memo का यही युज होता है जब तक आपके component में कोई changement नहीं हो रहा है तो आपका और री रेंडर नहीं होगा आपका component ठीक है अदलब अभी child component में देख पार हो यहां पर टूडु बान फोडु टू यह ठीक है अगर यहां पर कोई चيंजमेंट होता तो Drain that would share सब्सक्राइब क मेसे करते हैं यहांपर कोई चेंजमेंट नहीं हो रहा है तो आप यहां पर ment cargo यहां पर rerenderनहिं कर रहा आपने उजिंग तो इह क्या करता है आपके कोड कुछ फोड़ा करता है थोड़ा फास्ट करता है कि आपका थोड़ा फास्ट लोड हो ठीक है अब यह थोड़ा टाइम कंजूमिंग हो जाएगा कि आप यहाँ पर हर बार जो है अपने कंपोनेंट को री रेंडर करा रहे हैं तो आहीं आपको मैमों के बारे में अच्छी खासी नॉलेज मिल इस लेक्चर से क्योंकि यह मैं अपने एक्स्पिरेंस से बता रहा हूं यह क्यों आपको जुरुत पढ़ने वाली होते है ठीक है तो गाइस मिलते हैं मैं ना इस लेक्चर में थेंक्यू और मैं आपको ठूस Corin लेक्टाूने थे से में अच्छी को जुरुत थे से लेक्ते हैंगे भो